हेलो दोस्तों, आप सभी का All Round Knowledge में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को Indirect Speech बताने जा रहा हूं कि कैसे आप Direct Speech को Indirect Speech में Change कर सकते हैं। और आज जो है डब्ल्यू एच क्वेश्चंस रहेंगे, तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है। आप लोग सभी इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। He says to me what do you eat, वह मुझसे कहता है तुम क्या खाते हो। तो यहाँ क्या है, वह मुझसे कहता है, उसने मुझसे कहा नहीं है, कहता है, यानी कि यहाँ सेज है, प्रेजेंट टेंस में है। तो यहाँ पर होगा he says to me what do you eat, तुम क्या खाते हो। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो सेज को आस्क्स में बदल देंगे। आस्क मीन्स पूछना होता है, तो ही आस्क्स मी। अब यहाँ पर देखेंगे कि व्हाट डू यू ईट, तो जितने भी अभी सेंटेंसेस है सभी डब्ल्यू एच से शुरू होने वाले क्वेश्चन वर्ड्स जैसे व्हाट, व्हेन, व्हाई, इन सभी से शुरू हुआ है। और यदि यहाँ पर डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन वर्ड रहेंगे तो आपको दैट यूज नहीं करना है। इज दैट क्लियर स्टूडेंट्स? आपको दैट यूज नहीं करना है। और जो हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर लगता है उसे भी जो है एक तरह से हटा दिया जाता है। हेल्पिंग वर्ब को क्या किया जाता है, हटा दिया जाता है या फिर लास्ट में कर दिया जाता है। जैसे व्हाट डू यू ईट है तो मान लीजिए व्हाट यू ईट, इस तरीके से प्रयोग होता है। जैसे व्हाट इज़ योर नेम तो व्हाट योर नेम इज या व्हाट योर नेम वॉज, यानी कि तुरंत जो क्वेश्चन वर्ड है उसके बाद हेल्पिंग वर्ब यूज नहीं किया जाता है। और हम लोग एग्जाम्पल से समझेंगे। तो यहाँ पर है ही सेज टू मी, तो यहाँ हो जाएगा ही आस्क्स मी, और दैट यूज नहीं करेंगे, फिर व्हाट लिखेंगे, व्हाट। अब यहाँ पर है यू सब्जेक्ट, और यू जो है सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार Change होता है, तो यू के बदले क्या हो जाएगा, यहाँ मी से आई बनेगा, व्हाट आई ईट। मैंने आपसे क्या कहा कि जो हेल्पिंग वर्ब है वो हट जाएगा। He asks me what I eat. मान लीजिए यहाँ पर यदि ही रहता या सी रहता, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, तो यहाँ पर फिर इट्स हो जाता। He said to me what you eat. अब वही सेंटेंस है लेकिन यहाँ पास्ट में है, सेड है, यहाँ पर सेज था, तो अब Change ऑफ टेंस भी होगा और सब्जेक्ट वगैरह तो बदलेगा ही, लेकिन यहाँ पर टेंस भी बदलेगा, दो चीज़ में बदलाव होंगे। तो ही सेड टू मी यहाँ पर हो जाएगा ही आस्क्ड मी।
What, यहाँ पर यू है सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन किसके अनुसार बदलता है, तो आप ये रूल याद रखेंगे एस ओ एन और वन टू थ्री। और यहाँ पर है ये second person, second person object के अनुसार, तो ऑब्जेक्ट यहाँ पर मी है, तो मी से क्या बन जाएगा, I. He asked me what I ate. यहाँ पर ईट, यहाँ पर एट क्यों होगा, क्योंकि यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में है और simple present tense simple past में बदल जाता है। और कब बदलेगा, जब यहाँ पर सेड रहेगा, यहाँ भी पास्ट में रहेगा तभी बदलेगा। सेज रहेगा तो टेंस में बदलाव नहीं होंगे। He said what was falling, उसने कहा क्या गिर रहा था। What was falling, तो यहाँ पर सब्जेक्ट ही है what, what was falling, तो यहाँ पर हो जाएगा ही आस्क्ड what, और वॉज को किसमें बदलेंगे, वॉज वर हैड बीन में बदल जाता है, तो what had been falling. Mohan said to the beggar, Mohan ने भिखारी से कहा, व्हाई आर यू सैड, तुम क्यों उदास हो। तो यहाँ पर सेड है, तो यहाँ पर लिखेंगे Mohan asked the beggar why. अब यहाँ पर यू है सब्जेक्ट और ये सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार, द बेगर के अनुसार, तो द बेगर के बदले ही यूज करेंगे, वाई ही, और यह जो है प्रेजेंट टेंस में है, आर यूज हुआ है, तो इसे वॉज में बदल देंगे ही के अनुसार, वाई ही वॉज सैड। और याद रखेंगे कि यहाँ पर जो है और आपको क्वेश्चन मार्क नहीं देना है, फुल स्टॉप देना है। Mohan asked the beggar why he was sad. Mohan ने भिखारी से पूछा क्यों वह उदास था। She said to the king, उसने राजा से कहा, what can I do for you, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ। तो यहाँ पर हो जाएगा she asked the king what, यहाँ पर आई है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट सी है तो यहाँ पर सी हो जाएगा, what she could do फोर, और यहाँ पर यू है यानी द किंग के लिए यू ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो यहाँ पर हिम हो जाएगा। She asked the king what she could do for him. She says to me who are you. तो यहाँ पर सेज है तो यहाँ हो जाएगा she asks me who are you, तो यहाँ पर हो जाएगा हु, और यू क्या है second person, second person me के अनुसार Change होगा तो इसके बदले आई आ जाएगा, who I am. She asks me who I am. She said to me why were you absent. उसने मुझसे कहा तुम क्यों अनुपस्थित थे। तो यहाँ पर हो जाएगा ही आस्क्ड मी, अब यहाँ पर सेड है तो Change ऑफ Tense होगा, ही आस्क्ड मी वाई, और यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे कि you second person है, मी के अनुसार Change होगा तो मी के अनुसार यहाँ पर आई हो जाएगा, और यहाँ पर वाज वर है, वाज वर को हैड बीन में बदलते हैं तो यहाँ पर भी हैड बीन हो जाएगा, why I had been absent. उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, और मैंने बिल्कुल शुरू से बताया है तो इस पर एक सीरीज बना हुआ है, उसे आप ज़रूर देखेंगे, एक प्लेलिस्ट बना होगा। I said to the student where do you live. मैंने विद्यार्थी से कहा तुम कहाँ रहते हो। तो I asked the student where, यहाँ पर यू है, द स्टूडेंट के अनुसार बदलेगा, इसके बदले ही लिखेंगे, where he lived. Simple present tense simple past में बदल जाएगा क्योंकि यहाँ पर आस्क्ड है। My mother said to me are you ready. तो यहाँ पर हो जाएगा माई मदर आस्क्ड मी। देखिए ये हेल्पिंग वर्ब पहले है यहाँ पर, इसमें what where नहीं है तो इसमें इफ़ यूज होता है। मैंने इसके पहले वाले वीडियो में आपको बताया है। My mother asked me if I was ready. मैंने आप लोगों को क्रमबद्ध तरीके से एक एक चीज़ बताया है, तो इस पर जो सीरीज मैंने बनाया है उसे आप ज़रूर देखेंगे। The farmer said how long will it rain. किसान ने कहा कितनी देर तक बारिश होगी। तो यहाँ पर होगा the farmer asked how long, और जस्ट इसके बाद हेल्पिंग वर्ब नहीं आता है Indirect Speech में, यानी इसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे उसके बाद ही आ सकता है। तो यहाँ पर हो जाएगा the farmer asked how long, तब इट लिखेंगे, It would rain, और विल को जो है वुड में Change कर देना है। The farmer asked how long it would rain. She said to the teacher how shall I repay you. तो यहाँ पर हो जाएगा she asked the teacher how, यहाँ पर आई सब्जेक्ट है और आई फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सी के अनुसार, तो यहाँ पर सी हो जाएगा। How she, और सेल या विल को वुड में Change करना है तो यहाँ पर वुड हो जाएगा। How she would repay, और यहाँ पर यू है सेकंड पर्सन द टीचर के अनुसार Change होगा तो हिम लिख देंगे यहाँ पर। She asked the teacher how she would repay him. The teacher said to the kid who has beaten you. तो यहाँ पर हो जाएगा the teacher asked the kid who, और हैज को हैड में बदल देंगे, who had beaten, और you second person the kid के अनुसार, तो यहाँ पर हिम हो जाएगा। The teacher asked the kid who had beaten him. They said to me who is helping you. तो यहाँ पर हो जाएगा they asked me who is helping you, तो यहाँ पर हु और इज को वॉज में बदल देंगे, who was helping, और यहाँ पर you second person मी के अनुसार, तो यहाँ पर मी हो जाएगा। They asked me who was helping me. She said to him what is the problem with you. She asked him what, और यहाँ पर इज है तो वॉज हो जाएगा, what was the problem with, और यहाँ पर यू है सेकंड पर्सन हिम के अनुसार Change होगा तो यहाँ पर भी हिम हो जाएगा। She asked him what was the problem with him. और आज का आखिरी सेंटेंस काफ़ी इंटरेस्टिंग है। The man said to the little girl who are you and what you want. तो यहाँ पर हो जाएगा the man asked the little girl Who और यहाँ पर है आर तो वॉज हो जाएगा, और यहाँ पर यू, यू सेकंड पर्सन यानी कि ऑब्जेक्ट के अनुसार, तो द लिटिल गर्ल के अनुसार Change होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा who she was. And what do you want, what यहाँ पर यू है, द लिटिल गर्ल के अनुसार Change होगा, इसके बदले सी आएगा, एंड व्हाट शी वांटेड, यहाँ पर Tense बदल जाएगा। व्हाट डू यू वांट ये सिंपल प्रेजेंट Tense में है तो सिंपल पास्ट में हो जाएगा। The man asked the little girl who she was and what she wanted. उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और यदि फिर भी नहीं आया हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या समझ में नहीं आया। और भी मैं प्रैक्टिस सेट बनाऊंगा आप लोगों के लिए, इजी इजी प्रैक्टिस सेट भी बनाऊंगा यदि आपको समझ में ना आए तो। इस वीडियो को पहले ज़रूर देखिए, कुछ ना कुछ तो नॉलेज बढ़ेगी ही। और मैंने बिल्कुल शुरू से Narration बताया है कि कैसे आपको Indirect Speech में Change करना है, तो इसके सभी पार्ट्स आप ज़रूर देखेंगे। यदि सभी वीडियोज़ को देखते हैं तो आपको डेफिनेटली समझ में आएगा। सो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, have a great day.